नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
cbse दसवीं board exam रद्द। cbse दसवीं बोर्ड की 4 मई से 10 जून तक होने वाली परीक्षा रद्द कर दी गई है। वहीं बारहवीं बोर्ड की परीक्षा स्थगित कर दी गई है। बता दें, दसवीं बोर्ड के छात्र छात्राओं को बगैर परीक्षा ही मार्क्स और सर्टिफिकेट देने का निर्णय लिया गया है। इस संबंध में दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ शिक्षा मंत्री व अन्य अधिकारी की हाई लेवल मीटिंग के बाद आखिरी निर्णय ले लिया गया है। शिक्षा मंत्री ने अपने ट्विटर हैंडल से यह जानकारी शेयर की है। बता दें, कोविड नाइन्टीन महामारी के दूसरे वेव और संक्रमण की तेज रफ्तार को देखते हुए यह निर्णय लिया गया है। झारखंड में कोरोना के नए स्ट्रेन की एंट्री। झारखंड में कोरोना के नए स्ट्रेन की एंट्री हो गई है। बता दें, राज्य के तेरह लोगों में यूके स्ट्रेन की पुष्टि हुई है। इनमें ग्यारह लोग राजधानी रांची और दो लोग जमशेदपुर के हैं। राज्य के स्वास्थ्य विभाग ने इसकी जानकारी दी है। नए डबल वेरिएंट स्ट्रेन की पुष्टि भुवनेश्वर की लैब में जीनोम सीक्वेंसिंग के माध्यम से की गई है। राज्य सरकार ने प्रदेश के कुछ पॉजिटिव नमूनों को जांच के लिए भुवनेश्वर भेजा था, वहीं से यह रिपोर्ट आई है। झारखंड में किसानों को चार लाख रुपए के साथ मुफ्त में मिल रहा ट्रैक्टर। झारखंड के किसानों को अनुदान दर पर मुहैया कराए जाने वाले ट्रैक्टर से जुड़े पेच सुलझने का नाम नहीं ले रहे हैं। वहीं तीन वर्ष बाद इस वर्ष ट्रैक्टर मिलने की उम्मीद जगी तो मामला तकनीकी झंझट में उलझ कर रह गया। नतीजा गत वित्तीय वर्ष की समाप्ति तक इसे बांटा नहीं जा सका। अब नए वित्तीय वर्ष के अप्रैल या मई माह में भी यह किसानों को मुहैया हो पाएगा, इसे लेकर संशय बरकरार है। बता दें कि झारखंड में किसान समूह को तीन बरस बाद अस्सी फीसद अनुदान पर मिनी ट्रैक्टर मुहैया कराए जा रहे हैं। अस्पतालों में न दवा का ठिकाना न डॉक्टरों का, मचा हाहाकार। राज्य में कोरोना को लेकर स्थिति दिनों दिन बदतर होती जा रही है और हालात इतने बदतर हैं कि इनकी अच्छे तरीके से देखभाल भी नहीं हो पा रही है। कारण स्पष्ट है कि सरकार से लेकर प्राइवेट अस्पतालों तक में तय सीटों की संख्या से अधिक मरीज भर्ती हो चुके हैं। बता दें, सरकारी अस्पतालों में न दवा का ठिकाना और न डॉक्टरों का है। राजधानी रांची में भी मरीजों के सरकारी अस्पतालों से स्वयं निकालकर बाहर चले जाने के मामले सामने आए हैं। झारखंड में हालात बदतर, लग सकता है संपूर्ण लॉकडाउन। कोरोना वायरस महामारी का दूसरा चरण देश भर में घातक हो गया है। झारखंड में हालात बेकाबू हो रहे हैं। संक्रमण से हो रही मौतों के मामले में तमाम रिकॉर्ड टूट गए हैं। संभव है झारखंड में संपूर्ण लॉकडाउन लगा दिया जाए। इस बीच सरकार ने कई बड़े अधिकारी संक्रमण रोकने में लगाए हैं। बता दें, झारखंड में संपूर्ण लॉकडाउन लगाया जा सकता है के सवाल पर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि इस पर राज्य सरकार अभी विचार कर रही है। आपदा प्रबंधन विभाग के साथ सीएम Hemant soren खुद ही इस मामले को देख रहे हैं। जल्द ही लॉकडाउन पर फैसला हो जाएगा। अभी धारा 144 के साथ रात आठ बजे के बाद कड़ी पाबंदी लगाई गई है।
पुलिस मुख्यालय का फैसला, आज से टोपी नहीं पहनेगी झारखंड पुलिस। कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए झारखंड पुलिस मुख्यालय ने सभी जिला व इकाइयों को आवश्यक दिशा निर्देश जारी किया है। बता दें, कोरोना वायरस के चलते अब झारखंड पुलिस के जवान अधिकारी टोपी या कैप नहीं पहनेंगे। ऐसा कहा जा रहा है कि टोपी पहनने से बार बार उसे छोड़ने की जरूरत महसूस होती है, उसे ठीक करने के लिए बार बार हाथ ले जाना पड़ता है। पुलिस फ्रंटलाइन वर्कर के रूप में काम करती है, भीड़ में रहती है। ऐसी स्थिति में कोरोना वायरस के संक्रमण का खतरा बना रहता है। पुलिस मुख्यालय ने सभी पुलिसकर्मियों से मास्क पहनने व सैनिटाइजर से बार बार हाथ सैनिटाइज करते रहने का भी आदेश जारी किया है। होमगार्ड में टकराव। झारखंड होमगार्ड वेलफेयर एसोसिएशन के चार पदाधिकारी संघ विरोधी कार्यों के लिए निष्कासित कर दिए गए हैं। बता दें, बुधवार को झारखंड होमगार्ड वेलफेयर एसोसिएशन के चार पदाधिकारियों को संघ की प्राथमिकता सदस्यता से छह वर्षों के लिए निष्कासित कर दिया गया है। इन पर संघ विरोधी कार्य करने का आरोप है, जिन्हें संघ से निष्कासित किया गया है, जिनमें Jharkhand home guard welfare association Ranchi के जिला अध्यक्ष मुकेश कुमार, बोकारो जिला की महिला जिला अध्यक्ष चिंता देवी, वहीं जामताड़ा जिला के अध्यक्ष तपन सिंह व झारखंड होमगार्ड वेलफेयर एसोसिएशन के प्रदेश सचिव कामेश्वर पंडित शामिल हैं। सीबीएसई दसवीं परीक्षा रद्द के बाद अब जैक की मैट्रिक परीक्षा पर निर्णय का इंतजार। सीबीएसई की दसवीं परीक्षा रद्द व बारहवीं की टलने के बाद अब सभी को जैक की मैट्रिक व इंटरमीडिएट की परीक्षाओं पर निर्णय का इंतजार है। बता दें, शिक्षा सचिव राजेश शर्मा ने कहा है कि मुख्यमंत्री Hemant soren अभी रांची से बाहर हैं, उनके आने के बाद बैठक करके परीक्षा पर निर्णय लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि परीक्षा को लेकर क्या क्या विकल्प हो सकता है, हम इसे टटोल रहे हैं, शीघ्र ही निर्णय होगा। कहा, वर्तमान में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए बच्चों की सुरक्षा का ध्यान रखते हुए उचित निर्णय लिया जाएगा। रांची में सरकारी एवं निजी अस्पतालों में बेड की उपलब्धता के लिए लाइव डैशबोर्ड। कोविड नाइन्टीन संक्रमण काल में रांची जिला के निजी और सरकारी अस्पतालों में बेड की क्या स्थिति है, इसकी जानकारी आपको एक क्लिक में मिल जाएगी। बता दें, जिला प्रशासन द्वारा कोविड नाइन्टीन लाइव डैशबोर्ड की लॉन्चिंग की गई है। उपायुक्त रांची छवि रंजन ने कोविड नाइन्टीन लाइव डैशबोर्ड का सोमवार को ऑनलाइन शुभारंभ किया। रांची जिला के ऑफिशियल वेबसाइट Ranchi dot N I C dot in पर जाकर लाइव डैशबोर्ड पर पूरी जानकारी हासिल की जा सकती है। झारखंड में इकतीस सौ अंठानवे नए केस मिले हैं, जिसमें रांची से बारह सौ तिहत्तर मरीज शामिल हैं। झारखंड में इकतीस मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या बारह सौ बानवे है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या अठारह हजार पाँच सौ चौबीस है। भारत में एक लाख निन्यानवे हज़ार तीन सौ छिहत्तर नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख तिहत्तर हज़ार एक सौ बावन है, वहीं एक्टिव केस की संख्या चौदह लाख पैंसठ हज़ार आठ सौ सतहत्तर है।
कोरोना जांच में आनाकानी करने वाली निजी लैब पर नकेल, लापरवाही पर होंगे सील। रांची जिला में क्षमता से कम जांच करने वाले निजी लैब संचालकों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। क्षमता से कम जांच करने वाले चार निजी लैब को उपायुक्त ने शो काज करने का निर्देश दिया है और एक लैब की ओर से जांच शून्य बताए जाने की जांच का आदेश भी दिया है। S R L lab, S Sharan lab और मेडिका को नोटिस देने का निर्देश उपायुक्त द्वारा दिया गया। बता दें, निजी लैब की औचक जांच की जाएगी और गड़बड़ी पाए जाने पर उनके खिलाफ कार्रवाई भी की जाएगी। कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी ने बाबा बैद्यनाथ मंदिर में की पूजा अर्चना। झारखंड में मधुपुर विधानसभा उपचुनाव को लेकर चल रही रस्साकसी के बीच कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी ने भी खुद को सबसे बड़ा शिवभक्त बताते हुए बुधवार सुबह देवघर स्थित बाबा बैद्यनाथ मंदिर में पूजा अर्चना की। बता दें, इरफान का मंदिर में जाना भाजपा को नागवार गुजरा है। तत्काल ही पार्टी नेताओं का एक शिष्टमंडल इसकी शिकायत करने के लिए रांची स्थित मुख्य निर्वाचन कार्यालय जा पहुंचा। बता दें, विधायक इरफान अंसारी ने खुद को शिवभक्त भी बताया। पूजा के बाद कहा कि जब भी मन विचलित होता है वह बाबा धाम आ जाते हैं। ऑक्सीजन टास्क फोर्स का गठन। कोविड 19 पर प्रभावी नियंत्रण के लिए ऑक्सीजन टास्क फोर्स का गठन किया गया है। झारखंड राज्य में कोविड 19 के तेजी से फैलाव को देखते हुए ऑक्सीजन की व्यवस्था तथा आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए टास्क फोर्स का गठन किया गया है। टास्क फोर्स में भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी जितेंद्र कुमार सिंह, किरण कुमारी पासी, आदित्य रंजन और रितु सहाय को पदस्थापित किया गया है। चारों अधिकारियों को ऑक्सीजन उत्पादन इकाई के साथ समन्वय बैठा कर राज्य के सभी जिलों में स्थित अस्पताल में निर्बाध रूप से ऑक्सीजन की व्यवस्था कराने को कहा गया है। बेड और इलाज की दर डिस्प्ले बोर्ड पर लगाए निजी हॉस्पिटल। मंत्री। बढ़ते हुए कोरोना संक्रमण को देखते हुए जमशेदपुर के परिसदन में स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने पूर्वी सिंहभूम के उपायुक्त, एसएसपी, सिविल सर्जन व स्वास्थ्य विभाग के अन्य पदाधिकारियों तथा जिला के निजी चिकित्सा संस्थान के संचालकों के साथ जमशेदपुर के परिसदन में बैठक की। बैठक में उन्होंने जिले में उपलब्ध मेडिकल संसाधनों की समीक्षा करते हुए आवश्यक दिशा निर्देश दिए। कोरोना के दिशा निर्देशों का सख्ती से पालन कराए अधिकारी डीजीपी। झारखंड के डीजीपी नीरज सिन्हा ने कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए राज्य के सभी एसएसपी, एसपी और डीआईजी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बुधवार को बैठक की। डीजीपी ने बैठक में उपस्थित सभी पदाधिकारियों को कोरोना के संक्रमण से बचाव के लिए केंद्र और राज्य सरकार की ओर से निर्गत दिशा निर्देशों का सख्ती से अनुपालन सुनिश्चित कराने, अन्य लोगों को कोरोना संक्रमण से बचाने के लिए नियमों का पालन करने के लिए जागरूक करने, जानबूझकर नियमों की अनदेखी करने पर उनके खिलाफ विधि सम्मत कार्रवाई करने का निर्देश दिया है।
स्वास्थ्य सचिव ने सभी उपायुक्तों को लिखा पत्र। स्वास्थ्य विभाग के सचिव कमल किशोर सोन ने सभी उपायुक्त को कोविड 19 के संक्रमण से होने वाले मौत के ऑडिट एवं हेल्थ सर्टिफिकेशन के रिपोर्ट के संबंधित मार्गदर्शिका के अनुसार कार्य करने का निर्देश दिया है। इसे लेकर सचिव ने बुधवार को सभी उपायुक्तों को पत्र जारी किया है। बता दें, पत्र में उन्होंने कहा है कि कोविड 19 संक्रमण में हुए मौत का कारण का पता लगाने के लिए रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के अनुसार हेल्थ सर्टिफिकेशन तथा हेल्थ ऑडिट के लिए अधिसूचित सीसीसी, डीसीएचसी, डीसीएच अस्पतालों में कोविड 19 संक्रमण से हुए डेथ का डेथ ऑडिट किया जाना अनिवार्य है। कोरोना को लेकर जन जागरण अभियान चलाएगी झारखंड कांग्रेस। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी के निर्देशानुसार झारखंड प्रदेश कांग्रेस ने कोरोना संक्रमण के बढ़ते खतरे को देखते हुए राज्य भर में जन जागरण अभियान चलाने और जरूरतमंद लोगों को मदद करने का निर्णय किया है। बता दें, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष रामेश्वर उरांव की अध्यक्षता में कांग्रेस भवन में हुई बैठक में फैसला हुआ कि कोरोना महामारी से प्रभावित लोगों की हर संभव सहायता की जाएगी। धन्यवाद।